Namashkar dosto, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Hariom study education में। आज पढ़ेंगे हम लोग Kaksha 9 ki ganit अभ्यास दो प्रश्नावली दो दशमलव पाँच। प्रश्नावली दो दशमलव पाँच में पार्ट वन वीडियो में हम लोग ने पढ़ लिया था एक से चार तक के प्रश्न को, और इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे चार से आगे प्रश्न को और solve करेंगे। तो चलिए solve करते हैं, देखते हैं कैसे solve होगा। पांचवा नंबर प्रश्न को हमने लिख लिया है। पांचवा नंबर प्रश्न का है गुणनखंडन कीजिए, ठीक है। तो इसको लगाने से पहले आप एक रूल को सबसे पहले देख लीजिए। रूल दिया है ब्रैकेट में A plus B plus C का होल स्क्वायर, ठीक है, बराबर A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है। तो इसी रूल के आधार पे हमको इस क्वेश्चन को solve करना है। तो चलिए solve करते हैं, देखते हैं कैसे solve होगा। सबसे पहले लिखेंगे, ये ब्रैकेट के बाहर है तो ये दो का स्क्वायर हमारा चार हो जाता है, तो दो यक्स ब्रैकेट कर देंगे यहाँ पे स्क्वायर प्लस, यहाँ पे प्लस है तो प्लस लिख देंगे, थ्री वाई यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे, प्लस चार का स्क्वायर सोलह होता है तो यहाँ पे लिख देंगे हम चार जेड और यहाँ पे टू स्क्वायर हो गया। ब्रैकेट खुलेगा तो फिर चार जेड स्क्वायर हो जाएगा हमारा, वही है यहाँ पे प्लस यहाँ पे। अब देखिए A B C, A, A square B square plus C square, A square B square plus C square, ठीक है, ये तो हो गया। लेकिन टू ए बी, अब टू ए बी कह रहा है प्लस टू ए बी, तो टू इंटू ये हमारा ये है, ये बी ये सी, तो टू ए बी, तो ये क्या है हमारा टू एक्स इंटू बी क्या है थ्री वाई, ठीक है, थ्री वाई हो गया, ये तो हो गया। उसके बाद plus two B C, B C तो टू इंटू थ्री वाई और हमारा सी दे दिया है फोर जेड, ठीक है, फोर जेड। देख लेते हैं कितना हो गया। ये यहाँ पे बारह यक्स वाई था तो दो दूना के चार, चार तीन बारह यक्स वाई प्लस का है तो प्लस का हो गया। यहाँ पे माइनस चौबीस वाई जेड है तो यहाँ पे दो तीन छः और छः चौको चौबीस वाई जेड हो गया, चौबीस वाई जेड तो हो गया। लेकिन एक बात ध्यान दीजिए, यहाँ पे माइनस का दे रहा है, यहाँ पे प्लस का दे रहा है, तो माइनस का लाने के लिए हमको यहाँ पे चार के सामने माइनस लगा देंगे, माइनस चार जेड लिख देंगे, ठीक है, माइनस चार जेड। तो अब यहाँ पे माइनस हो गया, यहाँ पे प्लस है, तो माइनस प्लस का गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, और दो तीन छः और छः चौको चौबीस वाई जेड। उसके बाद सेकेंड स्टेप का रहा है plus two B C, plus two into B C, Sorry C A C A third में दे रहा है कि प्लस टू सी ए, तो टू सी क्या है हमारा फोर जेड और ए क्या है, ए हमारा है टू एक्स, ठीक है। ये ये माइनस सोलह एक्स जेड है तो ये हमारा दो दो चौको आठ और दूना के सोलह जेड एक्स हो रहा है, ठीक है, या एक्स जेड। तो माइनस यहाँ पे लगा देंगे तो हमारा माइनस का आ जाएगा, यहाँ पे प्लस हो जा रहा है तो माइनस का आ जाएगा, ठीक है। अब इसको लिखते हैं सेकेंड स्टेप, देखते हैं सेकेंड स्टेप कैसे लिखेंगे, ठीक है। सेकेंड स्टेप हमारा हो जाएगा two x plus three y plus four z और इसे ब्रैकेट में बंद कर देंगे, उसके बाद स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है। A plus B plus C का होल स्क्वायर हो गया, ये उसी रूल पे हो गया। और इसको जब ब्रैकेट से बाहर निकालेंगे तो हमारा यहाँ पे जो दिया है यही आएगा। तो प्रश्न नंबर पांचवा सॉल्व कर लिया। अब चलते हैं छठवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं छठवां प्रश्न क्या है। छठवां प्रश्न हमारा है निम्नलिखित घनों को प्रसारित रूप में लिखिए, ठीक है। यहाँ पे दिया है ब्रैकेट में ए प्लस बी का होल, सॉरी ब्रैकेट में टू एक्स प्लस एक का होल क्यूब। तो इसको लगाने के लिए हमें एक रूल की जरूरत है, जो रूल है ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। इसी रूल के माध्यम से हमको टू एक्स प्लस वन के होल क्यूब को लगाना है। तो इसे टू एक्स को ए मान लेंगे और वन को बी मान लेंगे, ठीक है। तो अब चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे बराबर लिखेंगे, उसके बाद टू यक्स क्यूब प्लस एक का क्यूब, उसके बाद प्लस लिखेंगे, यहाँ पे plus three A B, three A B से गुणा होगा तो ए हमारा टू यक्स है इंटू बी हमारा एक है। फिर उसके बाद ब्रैकेट में ए प्लस बी, तो ए हमारा टू यक्स प्लस बी हमारा वन, ठीक है। उसके बाद सेकेंड स्टेप, यहाँ पे जब ब्रैकेट टूटेगा तो दो का क्यूब आठ हो जाएगा, यक्स क्यूब प्लस एक का क्यूब एक ही होगा, प्लस इसका इसमें गुणा होगा तो तीन दूना के छः, छः एक कम छः, तीन दूना के तीन दूना के छः और छः का एक में गुणा होगा तो छः, तो हमारा कितना हो जाएगा छः यक्स और यहाँ पर टू यक्स प्लस वन। उसके बाद आठ यक्स क्यूब प्लस एक प्लस छः का गुणा होगा दो ब्रैकेट में, पूरे ब्रैकेट में, तो हमारा कितना हो जाएगा छः दूना के बारह यक्स स्क्वायर ना, छः छः दूना के बारह यक्स स्क्वायर, उसके बाद एक में गुणा होगा, छः का एक में गुणा होगा तो छः यक्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड थर्ड स्टेप है आठ x square sorry cube plus बारह यक्स स्क्वायर प्लस छः यक्स प्लस का वन। चाहे तो आप इसे भी आंसर मान सकते हैं या इसे भी, ये क्रमशः लिख दिए हैं x cube x square x और जीरो, ठीक है। तो दोनों आंसर हमारा सही हो जाएगा, यानी यही हमारा अधिकतर क्रमशः वाइज लिखते हैं। प्रश्न नंबर छठवें के पहले को सॉल्व कर लिए और प्रश्न नंबर छठवें के दूसरे को देखते हैं क्या है, कैसे सॉल्व करेंगे। छठवां का दूसरा दिया है ब्रैकेट में three upon two x plus one का होल क्यूब, ठीक है। तो इसे भी उसी रूल से लगाएंगे, ए प्लस बी के होल क्यूब से, A, A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो सबसे पहले इसे ए मान लेंगे और इसे बी मान लेंगे। तो ए का क्यूब तो three upon two x cube plus one का, बी का क्यूब, तो बी हमारा वन है तो वन का क्यूब लिख देंगे। उसके बाद three A B, three into A क्या है हमारा तीन बटा के दो x into A B, B क्या है एक है, और उसके बाद ब्रैकेट में ए प्लस बी, तो ये हमारा थ्री बटा के दो यक्स, सॉरी यक्स और यहाँ पे प्लस वन, ठीक है। उसके बाद सेकेंड स्टेप हमारा हो जाएगा, जब ब्रैकेट टूटेगा तो तीन का क्यूब कितना होता है, तीन का क्यूब हमारा हो जाएगा सत्ताईस, और उसके बाद चार का, सॉरी दो का क्यूब हमारा आठ हो जाएगा, और यहाँ पर यक्स है तो इसे यक्स लिख देंगे, प्लस एक का क्यूब एक होगा, प्लस इस, इसका गुणा होगा तीन तरीके नौ बटा के दो यक्स, तीन तरीके नौ बटा के दो यक्स हो गया, और उस नौ बटा के दो यक्स में एक का गुणा करेंगे तो उतना ही आएगा, और ब्रैकेट में तीन बटा के दो यक्स प्लस वन। अब देखते हैं सेकंड स्टेप क्या होगा। सत्ताईस सॉरी सत्ताईस बटा के आठ यक्स क्यूब प्लस एक, और यहाँ पे नौ बटा के दो यक्स का गुणा होगा तीन बटा के दो यक्स में, ठीक है। तो नौ तिरी सत्ताईस और दो दूना के चार यक्स स्क्वायर प्लस नौ बटा के दो यक्स का गुणा होगा एक में, तो हमारा हो जाएगा नौ बटा के दो यक्स। अब इसे चाहे तो ये आंसर लिख सकते हैं या क्रम वाइज लिख सकते हैं। तो चलिए क्रमशः लिख देते हैं, क्रमशः क्या होगा।
ठीक है, तो सत्ताईस बटा के आठ यक्स क्यूब प्लस सत्ताईस बटा के चार यक्स स्क्वायर, सत्ताईस बटा के चार यक्स स्क्वायर होगा। उसके बाद प्लस लिखेंगे और नौ बटा के दो यक्स प्लस यहाँ पे एक है तो एक लिख देंगे, ये आंसर हो गया। क्रमशः अगर करें तो हमारा ये वाला सही है, अगर उस तरह माने तो हमारा ये, यानी आंसर हमारा दोनों सही है। ठीक है, तब चलते हैं प्रश्न नंबर छठवें के तीसरे की तरफ, देखते हैं तीसरा क्या है। छठवें का तीसरा है ब्रैकेट में two A minus three B का होल क्यूब। तो इसको लगाने के लिए ए प्लस बी का होल क्यूब नहीं लगेगा, इसको लगाने के लिए ए माइनस बी का होल क्यूब का रूल लगेगा, यानी ए, ए माइनस बी के होल क्यूब का सूत्र लगेगा। तो ए माइनस बी के होल क्यूब का सूत्र ए ब्रैकेट में ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर A cube minus B cube minus three A B और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी। ठीक है, तो इसी रूल पे लगाते हैं इस प्रश्न को, देखते हैं कैसे लगेगा। तो सबसे पहले इसे ए मानेंगे और इसे गाइस बी मानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे टू ए ब्रैकेट में ए क्यूब है तो ए क्यूब कर देंगे, minus three B cube minus three A B, तो हमारा ये ए टू ए है और बी थ्री बी है। ठीक है, तो थ्री इंटू टू ए और बी हमारा क्या है थ्री बी। ओके, उसके बाद ब्रैकेट में ए माइनस बी, तो two A minus three B, तो इसको जब ब्रैकेट से बाहर निकालेंगे तो हमारा हो जाएगा आठ ए क्यूब माइनस माइनस हमारा हो जाएगा नौ का क्यूब, सॉरी थ्री का क्यूब, सत्ताईस बी का क्यूब, सत्ताईस बी का क्यूब हो जाएगा। उसके बाद लिखेंगे यहाँ पे माइनस तीन दूना के छः और छः त्रि अट्ठारह ए बी, अट्ठारह ए बी और एक ब्रैकेट में टू माइनस थ्री बी। उसके बाद सेकेंड स्टेप एक आठ ए क्यूब माइनस सत्ताईस बी क्यूब माइनस इस अट्ठारह से इस दो में दो ए में गुणा होगा तो छत्तीस अठारह दूना के छत्तीस ए, यहाँ पर भी एक है और यहाँ पर भी, तो ए क्यूब हो जाएगा और बी, ये माइनस है ये माइनस है तो दो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और हमारा हो जाएगा अट्ठारह त्या चौवन ए बी स्क्वायर, यहाँ पर भी बी है और यहाँ पर बी है, ये हमारा इसका आंसर हो गया। प्रश्न नंबर सातवें की तरफ देखते हैं, सातवां क्या है और सातवें को सॉल्व करेंगे, देखेंगे क्या है। सातवां प्रश्न है, उपयुक्त सर्वसमिकाओं प्रयोग करके निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, दिया है निन्यानवे का क्यूब, तो इसको ज्ञात करने के लिए सबसे पहले लिखेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर A cube minus B cube minus three A B minus और ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो निन्यानवे का क्यूब दिया है तो इसको इस तरह से सबसे पहले लिख लेंगे, सौ माइनस एक, ठीक है, सौ माइनस एक का होल क्यूब इसको लिखेंगे और इसे ए मान लेंगे और इसे बी मान लेंगे। अब ए का क्यूब माइनस बी का cube minus three A B, तो थ्री इंटू ए हमारा सौ है और बी हमारा एक है और ब्रैकेट में ए माइनस बी, तो ये हमारा सौ है और यहाँ पे एक हो जाएगा। ठीक है, सेकेंड स्टेप हो जाएगा हमारा। सौ का क्यूब हमारा दो, ठीक है, उसके बाद एक का क्यूब एक होगा माइनस इस तीन से इसमें गुणा करेंगे तो हमारा हो जाएगा तीन सौ। ठीक है, और जब तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ में एक का गुणा करेंगे तो तीन सौ होगा और ब्रैकेट में सौ माइनस एक। उसके बाद सेकंड स्टेप इसको जैसे कि वैसे उतार लेंगे, माइनस एक, और इस तीन सौ से गुणा करेंगे, माइन, माइनस तीन सौ से गुणा करेंगे प्लस के सौ में, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का हमारा, ठीक है, इतना हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे माइनस है, तो minus plus minus minus plus, ठीक है, और तीन सौ का गुणा एक में कर देंगे तो हमारा हो जाएगा तीन सौ। ये प्लस का है, ये प्लस का है, दोनों को सबसे पहले जोड़ लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हम लोग का, ठीक है, इतना हो जाएगा। उसके बाद ये माइनस ये माइनस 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 प्लस, तो इसमें जुड़ जाएगा माइनस का एक हो गया, ठीक है। अब इतने में से इतने को घटा लेंगे, ठीक है, जब इसमें से इसको घटाएंगे तो हमारा प्राप्त होगा nine seven zero two nine nine, ठीक है, इतना मिलेगा हमारे को, और ये हो जाएगा आंसर। इसी प्रकार से देखते हैं दूसरा क्या है, सातवें का दूसरा, सातवां का दूसरा है एक सौ दो का क्यूब करना है। ये ए प्लस बी के होल क्यूब पर लगेगा, ए प्लस बी के होल क्यूब है, A cube plus B cube minus plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो इसको सबसे पहले इसको लिखेंगे सौ प्लस का दो, ठीक है। सौ में दो जोड़ देंगे तो एक सौ दो होगा, या एक सौ दो लिखें, दोनों बात एक ही है। क्यूब यहाँ पे लिख देंगे, इसे ए मान लेंगे और इसे बी मान लेंगे। सेकेंड स्टेप कर देंगे, सौ का क्यूब प्लस दो का क्यूब करेंगे प्लस थ्री ए बी, तो थ्री इंटू ए हमारा है सौ और बी क्या है दो है। उसके बाद लिख देंगे, उसके बाद ब्रैकेट में ए प्लस बी, तो ए हमारा सौ है प्लस बी दो है तो दो लिख देंगे। उसके बाद इसका क्यूब करेंगे एक और छः जीरो, ठीक है, इतना हो गया। प्लस दो का क्यूब हमारा हो जाएगा आठ, दो का क्यूब हमारा कितना होगा आठ हो जाएगा। उसके बाद प्लस तीन दूना के तीन का इसमें दो में गुणा करेंगे छः होगा, छः से सौ में गुणा करेंगे तो हमारा छः सौ होगा, और ब्रैकेट में सौ प्लस दो, ठीक है। सेकेंड स्टेप इसको जैसे के वैसे उतार लेंगे, प्लस आठ और छः सौ से सौ में गुणा करेंगे तो हमारा यहाँ पे दो जीरो यहाँ पे बढ़ जाएगा, प्लस छः सौ से दो में गुणा गुणा करेंगे तो हमारा बारह सौ आ जाएगा, ठीक है। और सबको जोड़ देंगे, ठीक है। अब सब सॉल्व हो गया, इसको बस जोड़ना है, तो सबको एक में जोड़ देंगे तो हमारा मिलेगा दस इकसठ और यहाँ पे तो जोड़ेंगे तो बीस आठ, ठीक है। हमारा ये आंसर हो जाएगा इसका। प्रश्न नंबर सेवन सॉल्व कर लिए। अब चलते हैं सातवें और सॉरी आठवें प्रश्न की तरफ देखते हैं। आठवां प्रश्न हमारा क्या है और आठवें प्रश्न को कैसे लगाया जाएगा। आठवां प्रश्न हमारा कुछ इस तरह से है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनखंडन कीजिए, ठीक है। निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनखंडन करना है, तो हमारा यहाँ पे पहला प्रश्न दिया है आठ A cube plus B cube plus बारह ए बारह ए रुकिए बुक में देखते हैं, बारह ए स्क्वायर बी प्लस छः ए बी स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद इसको सॉल्व करने के लिए इसको ये दो का क्यूब है तो यहाँ पे टू ए और ब्रैकेट में थ्री लिख देंगे, प्लस बी का cube plus three into three A B, तो थ्री इंटू टू और बी हमारा यहाँ पे यहाँ पे बी हो जाएगा और तीन दूना के छः ए बी, अभी हमारा कितना हो रहा है छः ए बी, और यहाँ पे दिया है बारह ए स्क्वायर बी, तो हमको लाना है बारह ए स्क्वायर बी, तो गुणे टू ए से गुणा कर देंगे तो तीन दूना के छः और छः दूना के बारह, यहाँ पर ए है और यहाँ पर ए, तो बारह ए स्क्वायर बी हो जाएगा, प्लस छः ए बी स्क्वायर है तो three into two A B कर देंगे, ठीक है। तो तीन दूना के छः ए बी, अब बी का स्क्वायर अभी नहीं हुआ है तो बी का स्क्वायर करने के लिए फिर बी से गुणा कर देंगे तो तीन दूना के छः ए बी स्क्वायर हो जाएगा। तो अब इसको इस तरह से लिख देंगे two A cube plus B cube plus three into two A B और एक ब्रैकेट में टू ए प्लस बी, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद ये हमारे सूत्र का सूत्र की तरह से हो गया है, A cube plus B cube plus three A B और एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, तो इसको इस तरह से लिख देंगे two A plus B, okay, और यहाँ पे क्यूब लगा देंगे। अब इसको चाहे तो ये आंसर कर दें या two A plus B, two A plus B और यहाँ पे टू ए प्लस बी, ये ये दोनों आंसर इसका सही है। तो चलते हैं नौवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं नौवां प्रश्न क्या है, कैसे सॉल्व करेंगे। नौवां प्रश्न दिया है सत्यापित कीजिए, ठीक है, सत्यापित करना है तो x cube plus y cube बराबर ब्रैकेट में यक्स प्लस वाई और सेकेंड ब्रैकेट में x square minus x y plus y square. तो इसको सॉल्व करेंगे इस तरह से, दायां पक्ष को लेकर चलेंगे। सॉल्व करने के लिए दायां पक्ष यहाँ पे लिख देंगे बराबर, इसको यक्स प्लस वाई लिखेंगे ब्रैकेट में और यहाँ पे यहाँ पे गुणा है तो गुणा लिख देंगे x square minus x y plus y square, ठीक है। तो यहाँ पे इस यक्स का गुणा करेंगे पूरे ब्रैकेट में, ठीक है, यक्स का गुणा करेंगे पूरे पूरे ब्रैकेट में, उसके बाद फिर y का गुणा करेंगे पूरे ब्रैकेट में। तो चलिए सबसे पहले यक्स का गुणा पूरे ब्रैकेट में कर लेते हैं। तो यहाँ पे यक्स लिखेंगे और उसके बाद ये सब लिख देंगे x square minus x y plus y square. उसके बाद प्लस का y है, प्लस के y से पूरे ब्रैकेट में गुणा करना है।
तो यहाँ पे x square minus x y plus y square. Okay guys, तो यहाँ पे इसको अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर यक्स है और यहाँ पर यक्स स्क्वायर है, तो हमारा हो जाएगा यक्स का क्यूब माइनस यक्स से माइनस यक्स वाई में करेंगे तो यक्स स्क्वायर वाई, और यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, तो दोनों प्लस है, प्लस हो जाएगा यक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद प्लस के वाई से गुणा करेंगे, ठीक है, प्लस के वाई से जब गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर वाई होगा और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यक्स यहाँ पे यक्स है और यहाँ पे वाई है, तो वाई से यक्स वाई में करेंगे तो वाई यक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस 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 होगा, और वाई से वाई स्क्वायर में करेंगे तो वाई क्यूब हो जाएगा। इतना हो गया, ठीक है। अब इसके बाद देख रहे हैं कि कौन सा माइनस प्लस से कौन सा कटेगा, तो कटेगा हमारा यहाँ पे देख लीजिए माइनस यक्स स्क्वायर वाई है और यहाँ पर प्लस यक्स स्क्वायर वाई है, तो माइनस यक्स स्क्वायर वाई से प्लस यक्स स्क्वायर वाई कट गया। उसके बाद यहाँ पे प्लस का यक्स वाई स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस का यक्स वाई स्क्वायर है, तो प्लस के माइनस सॉरी प्लस के यक्स स्क्वायर से प्लस के यक्स वाई स्क्वायर से माइनस यक्स वाई स्क्वायर कट गया, हमारा बच गया, हमारा आंसर बच गया यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब, ये हमारा इसका आंसर हो गया, ठीक है। इसका आंसर हमारा हो गया नौवें प्रश्न का यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब, ये हमारा प्रूव्ड हो गया, यानी सत्या सत्यापित कर दिए हम लोग। प्रूव करने के लिए कह रहा था सत्यापित करने के लिए, तो इसे सत्यापित कर दिए, प्रूव्ड हो गया। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अब अब अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे नौ से आगे प्रश्न को जो बचा रहेगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर आल पर प्रेस करें।